नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Mission Gyan के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं बालक बालिकाओं? I hope एकदम बढ़िया होंगे, मजे में होंगे और झकास होंगे। तो भाई साहब आज अपन लेके आए Percentage, और आज हम क्या पढ़ेंगे भैया? आज पढ़ेंगे इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन, चुनाव वाले क्वेश्चन। और यकीनन मैं आपको कहना चाहूंगा भैया, यहीं से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। ये वीडियो आपकी जिंदगी बदल देगा भाई साहब। लास्ट तक देखना, मजा आ जाएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। शुरुआत कर दें, सर शुरुआत करो। पहला क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर आपसे देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन। भाई साहब आपसे बोल रहे हैं कि एक चुनाव में दो कैंडिडेट थे, एक को टोटल मत का टोटल आपकी वोट्स का 41% मिला और वह 5580 मतों से हार गया। कुल वोट आपको ज्ञात करना है। देखो ध्यान से, कभी भी आपको मैंने एक चीज़ समझाई थी पहले भी हमेशा कि भैया टोटल जो आपका होता है वो कितना होता है, 100% होता है। ठीक है, ध्यान से देखना जो आपको समझाना चाह रहा हूँ भाई साहब। अगर एक कैंडिडेट है भैया ये रहा, एक कैंडिडेट ये रहा और एक कैंडिडेट ये रहा, बोले सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये दो कैंडिडेट हैं, मान लो एक को 60% वोट मिल रहे हैं, एक को कितने मिल रहे हैं, 60% वोट मिल रहे हैं, तो भैया दूसरे को अपने आप कितने मिलेंगे? आप बोलोगे सर 40% मिलेंगे। मैंने कहा बात तो एकदम सही है, टोटल वोट कितना है, 100% है, एक को 60 मिल रहे हैं तो दूसरे को जाहिर सी बात है 40 मिलेंगे, 30 थोड़ी ना मिल सकते हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे बोलूं कि ये जो जीता है ना, ये आपके 1000 वोटों से जीता है। कितने वोटों से जीता है? 1000 वोटों से जीता है। तो ध्यान से देखना, यहाँ कितने मिले 60, इसको कितने मिले 40, इनके बीच का डिफरेंस कितना है? बोले सर ये 20% है। क्या ये 20% ही हमें ये बता रहा है क्या कि इनकी हार और जीत का डिफरेंस है कितना, 20%, और उसकी आपकी वैल्यू नंबर्स में कितनी है, 20%। यानी मैं क्या बोल सकता हूँ कि ये जो 20% है किसके बराबर है? आप बोलोगे सर 1000 के बराबर है। और अगर मैं आपसे टोटल वोटिंग कितनी थी, यानी टोटल वोट कितने थे, टोटल वोट हमेशा कितने होते हैं 100%। इसको यहाँ 5 से मल्टीप्लाई करूंगा और इसको यहाँ भी 5 से मल्टीप्लाई करूंगा, कितना आ जाएगा 5000। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी यहाँ से हमारा क्या रिजल्ट निकला, हमारा ये रिजल्ट निकला भाई साहब, मैं या तो इसको ऐसे बोल सकता हूँ कि ये भैया 1000 वोटों से जीता, या मैं इसको ऐसा भी बोल सकता हूँ कि भाई साहब हारने वाला 1000 वोटों से हारा। बात बराबर है क्या? सर बिल्कुल बराबर है, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, 1000 है। ठीक है, आप लोग सर एकदम बढ़िया, उसको Percentage में कितना लिख रखा है, 20%। क्या ये भावनाएं आपके दिमाग में एकदम उतर गई क्या? बोले सर एकदम उतर गई हैं। चलो साहब बढ़ते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोले सर ये तो कराओ। मैंने कहा भैया यही कराऊंगा, पहले घबराओ मत, ठीक है। अभी हमने केवल क्या देखा था, हमने देखा था इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं भैया। देखो साहब, एक को 41% मिल रहे हैं तो दूसरे को कितने मिलेंगे? बोले सर 100% में से 41 इसको मिलेगा तो उसको कितने मिलेंगे सर, 59 मिलेंगे। मैंने कहा एकदम बढ़िया। अब मुझे बताओ कि 41% वाला जीतेगा कि ये जीतेगा? बोले सर जिसको ज़्यादा वोट मिले वो जीतेगा। मैंने कहा एकदम बढ़िया। बताओ हार और जीत का डिफरेंस। आप बोलोगे सर फटाफट से कितना, 18%। और इस 18% की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है? आप बोलोगे सर 5580। मैंने कहा बहुत अच्छा है भैया, एकदम बढ़िया। किसी से कट रहा है? बोले सर हमें 100% निकालना है तो 100 तो उसको बना नहीं सकते, तो भैया 1% की वैल्यू निकालते हैं। 18 से काटो भैया, 18 से कितनी बार जा रहा है सर, 3 बार, और कितना 1, यानी कितना 1% की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोलोगे सर 310, तो 100% की वैल्यू कितनी आ गई? आप बोलोगे सर 100% की वैल्यू कितनी आ जाएगी? फटाफट से आपका आंसर आना चाहिए भाई साहब, दो जीरो चिपका देंगे, कितना आ जाएगा? 31000, यानी आपका आंसर कितना आ गया? Option number B is the correct answer. बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है। मैंने कहा आगे बढ़ूं? बोले सर बिल्कुल बढ़िया, समझ में आ गया ना? बस इस तरह के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, और ऐसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलते मिलते हैं। देखो ध्यान से, अगला क्वेश्चन, एक चुनाव में दो उम्मीदवारों ने भाग लिया। बोले बहुत अच्छी बात है, भाग लिया मतलब भाग नहीं गए, भाग लिया यानी उन्होंने पार्टिसिपेट किया है। 20% वोट्स क्या हो गए आपके अवैध। अवैध का मतलब होता है इनवैलिड, मतलब जिनकी वैलिड नहीं है, वो डले तो सही है लेकिन वो कोई कट गया, कोई फट गया, कोई दो बार दबा दिया, इसलिए उसको क्या बोलते हैं, इनवैलिड वोट्स बोलते हैं। और विजेता को 70% वैध यानी वैलिड वोट्स मिले, तो आपको बोल रहा है ninety six thousand, ninety six hundred वोटों से चुनाव जीता, तो आपसे पूछा है मतदाताओं की कुल संख्या कितनी थी। यहाँ ध्यान से देखना प्यारे बालक बालिकाओं, ध्यान से देखना प्यारे कि भाई साहब उसके पास कितने वोट थे। बोले सर मैंने मान लिया कि 100% वोट थे, कितने थे? 100%। 20% इनवैलिड हो गए तो बचे कितने सर? 80% बचे। कितने बचे? 80%। क्यों बचे? 20% क्या हो गए भाई साहब? इनवैलिड हो गए, आईवी हो गए, ठीक है, इनवैलिड हो गए। अब मुझे बताना जीतने वाले को इसका कितना मिला है? 70%। अब यहाँ ये मत करना कि 80 में से 70% इसको मिला है, नहीं बाबा, ये जितने भी वोट इनवैलिड रहे ना वो गए। अब जो बचे हैं वैलिड वोट्स बचे हैं वो अपने आप में कितने हैं? 100% है। यानी वापस से आपको किसको मान के करना है कैलकुलेशन, आपको वापस से कैलकुलेशन किस पर करनी है? 100% पर। याद करो वो दिन जब मैंने आपको बताया था रिमाइंडर वाले, जब अपने को इनकम बेस्ड क्वेश्चन पढ़े थे, मैंने बताया था जहां जहां रिमाइंडर आया था वहां से वापस से कैलकुलेशन किस पर, 100 पर करते हैं। यहाँ भी जो वोट गए ना वैलिड थे, जो हमारे पास बचे इनवैलिड थे वो क्या हो, चले गए। अब जो वैलिड बचे हैं वो अपने आप में कितने हैं? 100% है। तो भाई साहब आपको वापस से कैलकुलेशन किस पर करनी है? 100% पर। चलो साहब करते हैं भैया, मुझे बताना 20% आपके टोटल वोट मैंने मान लिया एक्स, बोले सर एकदम बढ़िया, ठीक है। 20% की वैल्यू, फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है? आप बोलो सर 1/5 होती है। 5 वोट थे जिसमें से एक क्या था, इनवैलिड था, तो वैलिड कितने बचे? बोले सर 4 बचे, कितने में से? 5 में से। मैंने कहा एकदम बढ़िया, ये टोटल वोट्स थे, टोटल वोट्स में से ये कितने बचे भैया? वैलिड वोट्स बचे हैं। और आपसे पूछ रखा है कि जो आपका जीतने वाला जो कैंडिडेट है ना उसको 70% मिले हैं, तो मुझे बताओ 70% इसको मिले तो दूसरे वाले को कितने मिलेंगे? 30% ही तो मिलेंगे। तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आ गया? 40%। और इन 40% को क्या लिख सकता हूँ आप फटाफट से बोलोगे सर 2/5, कितना लिख सकते हो? 2/5, यानी इसका डिफरेंस कितना आ गया सर? 2/5 हो गया। और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है? 9600। मैंने बोला था ना आपको एक लाइन में क्वेश्चन खत्म कराऊंगा, दूसरी लाइन का यूज अपन करेंगे नहीं, ध्यान से सुन लेना। ये टोटल वोट्स, ये आपके वैलिड वोट्स, ये जीतने और हारने बीच का जो डिफरेंस है वो है, ठीक है। काटो पीटो, ये कितना हो गया? 8, 8 से कितनी हुआ सर? 12, ठीक है। 12 इंटू फाइव किया कितना हो गया? 60, 60 इंटू पाँच किया कितना? 30, यानी कितना आ गया? 30,000। कहाँ नजर आ रहा है? आप बोलोगे सर ये नजर आ रहा है हमें ऑप्शन नंबर ए में, और यही हमारे क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर है। क्लियर है क्या कहानी? तो इस तरह के क्वेश्चन अपने को इस तरह से क्या करना है, सॉल्व करना है। आगे बढ़ते हैं साहब अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, कि एक चुनाव में 20 परसेंट मतदाताओं ने वोट नहीं दिया, ओके ठीक है, 12.5 परसेंट वोटों को अवैध यानी इनवैलिड घोषित कर दिया गया और विजेता को 60 परसेंट वैध यानी वैलिड वोट्स मिले और छप्पन सौ वोटों से जीत हासिल की। मतदाता सूची में मतदाताओं की संख्या आपको पूछ रहा है भैया कितनी थी। देखो साहब, आप एक बार खुद से इस क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करो जिससे आपको भी समझ में आए कि भैया हमसे क्वेश्चन हो सकता है या नहीं हो सकता। सबसे पहले मैंने टोटल वोट्स को कितना मान लिया, बोले सर एक्स मान लो, मैंने कहा लो साहब मान लेते हैं एक्स, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट लोगों ने वोट ही नहीं किया, ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी, वन बाई फाइव, यानी एक बटा पांच लोगों ने वोट नहीं किया तो कितनों ने किया, बोले सर चार बटा पांच ने किया। मैंने कहा ये लो साहब। अब देखो वैलिड और इनवैलिड कब होते हैं, वैलिड इनवैलिड जब होते हैं जब आप वोट कास्ट करने जाओगे। जब आप वोट कास्ट करने ही नहीं जाओगे तो क्या वैलिड और क्या इनवैलिड। तो वैलिड वोट्स तभी होंगे जब आप वोट्स कास्ट करने जाओगे, इनवैलिड भी तभी होंगे जब आप वोट डालने जाओगे। बात क्लियर है क्या? बोलो सर एकदम क्लियर है। चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। अब देखो 12.5 परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी, वन बाई एट। कहने का मतलब यह है कि आठ आठ में से एक जो वोटर्स को इनवैलिड हो गया तो भैया कितने वोट बचे, बोले सर सात बचे। किस पर बचे, आठ पर बचे। मैंने कहा एकदम बढ़िया, एक लाइन में क्वेश्चन खत्म करेंगे। जीतने वाले को सिक्सटी परसेंट मिला तो हारने वाले को कितना मिला होगा सर, फोर्टी परसेंट। दोनों का डिफरेंस कितना, ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी, वन बाई फाइव। यही तो बन गया क्वेश्चन। और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है, छप्पन सौ। बात खत्म, पैसा हजम। एक लाइन में क्वेश्चन करेंगे भैया अपन, इस सिंगल लाइन के अंदर क्वेश्चन खत्म करेंगे। देखो ध्यान से, ये टोटल, ये कितना भैया जितना वोट किया, ये कितना जो वैलिड बचे, ये वन बाई फाइव क्या है, जीतने और हारने के बीच का डिफरेंस। काटो पीटो भैया किससे कट रहा है, चार सत्ते कितना होता है भैया अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी कितना होता है छप्पन। ये लो साहब दो सौ इधर हो गया, इधर कितना हो गया भैया, इधर हो गया भाई साहब दस, इधर कितना हो गया चालीस, यानी कितना हो गया चालीस हज़ार। कहीं नजर आ रहा है क्या सर? नजर आ रहा है। कहाँ नजर आ रहा है सर? ऑप्शन नंबर बी में नजर आ रहा है। और ये हमारे इस क्वेश्चन का क्या है, एकदम करेक्ट आंसर है। समझ गए क्या कहानी आप लोग? सर एकदम समझ गए, किसी प्रकार का कोई डाउट मन में नहीं है। आगे बढ़ जाएं, बोले साहब बिल्कुल आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने। अब इस क्वेश्चन को आपको खुद को ही ट्राई करना है, तभी मजा है भैया, ठीक है। क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि एक चुनाव में टेन परसेंट मतदाताओं मतदाताओं ने वोट कास्ट नहीं किया, डाला ही नहीं है भैया, ठीक है। ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट वोटों को अवैध यानी इनवैलिड घोषित कर दिया गया और विजेता को सेवेंटी फाइव परसेंट वैलिड वोट्स मिले, दो हज़ार वोटों से जीत हासिल कर ली, बहुत अच्छी बात है। मतदाता सूची मतदाताओं की संख्या ज्ञात कीजिए, यानी आपको बताना है कि उसमें टोटल वोटर कितने थे, टोटल वोट कितने थे। चलो साहब देखते हैं। सबसे पहले टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू आप फटाफट से बोले sir one by ten. Ten percent की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, आप फटाफट से बोले सर वन बाई टेन। मैंने कहा ये लो साहब। ग्यारह से एक बटा नौ परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू वन बाई नाइन, ठीक है। और सर ये दो काम तो अपन कर लेते हैं। टोटल वोट कितने हैं? बोले सर एक्स थे। मैंने कहा बहुत बढ़िया। कितने लोगों ने कास्ट नहीं किया वोट? बोले सर एक ने नहीं किया। किसमें से? दस में से। तो कितनों ने किया? बोले सर नौ ने किया। कितनों में से? दस में से। मैंने कहा ये लो साहब, कहानी खत्म।
और ग्यारह से एक बटे नौ यानी एक बटा नौ, यानी आप बोल सकते हो नौ में से एक वोट क्या हो गया, इनवैलिड हो गया, तो वैलिड कितना हुआ सर आठ, कितने में से, नौ में से। और जीतने वाले को कितना मिला सर 75%, तो हारने वाले को कितना मिला होगा 25%, दोनों का डिफरेंस कितना है 50%, और 50% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, ये लो साहब वन बाई टू लिख दिया, कहानी खत्म हो गई क्या। और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी गिवन है 2000, ये लो साहब कहानी यहाँ आके रुक गई। बोले सर बहुत बढ़िया किया आपने, मैंने कहा ये लो ये नौ से ये नौ गया, ठीक है, ये भैया ये दो से कितनी बार चार बार, और ये चार से कितनी बार गया, बोले सर ये पांच बार गया, ठीक है, यानी कितने वोट आ गए भैया, आप बोलोगे सर ये आ गए पाँच हज़ार वोट। कहाँ नजर आ रहा है, बोले सर ऑप्शन नंबर सी में नजर आ रहा है, और यही हमारे इस क्वेश्चन का क्या है एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट आंसर है। ये लो साहब, समझ पा रहे हो क्या कहानी? तो कितने आसान है, मैंने बोला ना कुछ नहीं करने दूंगा मैं आपको, सिंगल लाइन में कैसा भी क्वेश्चन आ जाए उसको खत्म करेंगे, लेकिन कब, जब हमारा कंसेप्ट एकदम कैसा हो, ऐसा हो कि भाई देखते ही ऐसा उड़ाए क्वेश्चन को चुटकियों की तरह, यूं करके पानी की तरह, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं साहब अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, एक चुनाव में दो उम्मीदवारों ने भाग लिया, लेने दो भैया, बीस परसेंट लोगों ने मतदान नहीं किया, छह सौ मत अवैध घोषित हो गए और जीतने वाले को वैध मतों का पचहत्तर परसेंट मिला। अगर वह पंद्रह सौ मतों से जीता तो कुल मतों की संख्या ज्ञात करो। भाई साहब अब इधर तक देखो, अब इससे पहले जो क्वेश्चन अपन सॉल्व कर रहे थे ना, वहां क्या था भाई साहब, आपको परसेंटेज में खिला रहा था, लेकिन यहाँ देखो नंबर्स आ गए भैया। इनवैलिड वोट जो बता रहा था ना आपसे पहले, वो बोल रहा था दस परसेंट, बीस परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, जो भी परसेंट है परसेंट में खिला रहा था। यहाँ तो भैया किस में खिला रहा है आपको, यहाँ खिला रहा है भाई साहब किसके अंदर, आपके नंबर्स के अंदर। अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, मैंने कहा सबसे पहले घबराना नहीं है, कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे देखो साहब ध्यान से। अपने को तो एक ही चीज समझ में आती है, बोले सर क्या, मैंने कहा देखो साहब हमने टोटल वोट्स माने भैया एक्स, मैंने कहा एकदम बढ़िया। अब जैसा ऐसा क्वेश्चन बोल रहा है ना वैसा वैसा करेंगे भैया। ट्वेंटी परसेंट नजर आ गया मतलब वन बाई फाइव हमारे माइंड में आ गया, ठीक है। बोले साहब एक्स में से टोटल वोट एक्स से थे, इसमें से क्या हुआ भाई साहब वन बाई फाइव लोगों ने वोट नहीं किया, तो कितनों ने कास्ट किया, बोले सर फोर बाई फाइव ने किया, मैंने कहा ये लो साहब कर दिया। लेकिन क्या कह रहा है, अब जितने ने कास्ट किया है ना उसमें से 600 आपके जो वो, वो, क्या कहते हैं वोट्स हैं वो इनवैलिड हो गए। तो भैया अगर ये आपके टोटल वोट्स हैं, इनमें से इतने लोगों ने वोट कास्ट किया है, और अगर इसमें से मैं 600 माइनस कर दूं तो भैया मेरे पास क्या आ जाएगा, आप फटाफट से बोलोगे सर हमारे पास आ जाएगा कि कितने वैलिड वोट्स हैं। ये देखो टोटल वोट्स, इनमें से चार बटे पाँच लोगों ने वोट कास्ट किया है, और ये क्या आ गया भैया इतने इनवैलिड थे, तो भैया ये इनमें से अगर इनवैलिड माइनस कर दूंगा तो वैलिड बचेंगे, वो सब बिल्कुल बचेंगे। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि उसने साफ साफ बोला जीतने वाले को वैलिड वोटों का, यानी हमें क्या निकालना है, वैलिड वोट्स निकालने थे, इसलिए हमने सबसे पहले वैलिड वोट्स निकाले। जीतने वाले को 75% मिला है तो हारने वाले को कितना 25%, दोनों का डिफरेंस कितना 50%, और 50% की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी वन बाई टू। क्लियर है क्या कहानी? यानी इन दोनों के अगर डिफरेंस की बात करूं कितना आ गया वन बाई टू आ गया क्या, और जीतने वाले कितने मतों से जीता 1500 से। ये लो साहब कहानी खत्म।
मैंने क्या बोला था, सिंगल लाइन से बाहर मैं क्वेश्चन जाने नहीं दूंगा। गया क्या? बोले सर नहीं गया। कैसे जाएगा भाई, जा ही नहीं सकता, उसकी हिम्मत नहीं है कि सिंगल लाइन से बाहर चला जाए। अब देखो आपको क्या करना है प्यारे बालक बालिकाओं, ये वन बाई टू उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, कितना हो जाएगा इधर देखो फोर एक्स, इधर कितना हो जाएगा भैया नीचे फाइव हो जाएगा, माइनस का छः सौ, ठीक है, उधर कितना हो जाएगा बोले सर पंद्रह सौ हो जाएगा। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, हो जाएगा, कोई दिक्कत है किसी को? बोले सर कोई दिक्कत नहीं, मैंने दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और देखो इधर टू से मल्टीप्लाई कर दिया ना, अरे भाई टू से मल्टीप्लाई करना भूल गए, बोल दिया लेकिन किया नहीं, कर देते भैया, कितना हो गया तीन हज़ार, ठीक है साहब। बोले सर एकदम बढ़िया। ये छः सौ उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा फोर एक्स बराबर फोर एक्स अपॉन फाइव बराबर कितना हो गया छत्तीस सौ। तो सर एकदम बढ़िया। ये चार से कितनी बार सर नौ सौ बार, बताओ पाँच की वैल्यू कितनी आएगी, उधर चला जाएगा, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर पैंतालीस सौ, यानी एक्स हमने क्या माना था टोटल वोट्स, और टोटल वोट्स ही आपसे पूछे थे कितने आएगा भैया पैंतालीस सौ। कहानी खत्म, पैसा हजम। क्वेश्चन कैसा भी घुमाए भैया, हमें तो क्या करना है, हमें तो सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है, जैसे हमें पता है, हमें अपनी ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, हमें पता है भाई साहब इस तरह से क्वेश्चन को जमाना है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। बात क्लियर है क्या? ज़्यादा माथा पच्ची करने की ज़रूरत आपको नहीं है। आगे बढ़ें तो साहब बिल्कुल आगे बढ़िए। मैंने कहा हेलो साहब अगला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, देखो ध्यान से। क्वेश्चन भाई साहब बोल रहे हैं एक चुनाव में दो उम्मीदवारों ने भाग लिया, दस परसेंट लोगों ने मतदान नहीं किया और ढाई हज़ार मत अवैध घोषित हो गए और जीतने वाले को वैध मतों का 55 परसेंट मिला। अगर वह 2000 मतों से जीता तो कुल मतों की संख्या क्या होगी? देखो साहब एक और क्वेश्चन लिया मैं आपके लिए ऐसा। कई जगह क्या होता है भाई साहब इस तरह के क्वेश्चन करा ही नहीं जाते हैं, वहाँ बोला जाता है भैया चुनाव वाले दो तीन सरल सरल क्वेश्चन कराए और बात खत्म। मैंने क्या बोला, मैं आपके लिए इतना अच्छा सेटअप लेके आऊँ ना कि आपको कहीं और पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको केवल यहाँ से क्वेश्चन लगाना है, उसके बाद डायरेक्ट आपको क्या करना है पी वाई क्यू सॉल्व करना है, आपका काम हो जाएगा भाई साहब। आप मतलब एस एस सी या जो भी एग्जाम आप देने जा रहे हो ना वो आप करके आओगे, डेफिनेटली करके आओगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले हमें कुछ नहीं करना भैया, हमें तो एक ही काम करना है, वन बाई टेन। ये लो साहब। दूसरा काम क्या करना है भैया और पता नहीं हमें। चलो अब आगे बढ़ते हैं। लाइन पढ़ ली हमने क्वेश्चन की, वो सब बिल्कुल पढ़ ली। टोटल वोट कितने बोले सर एक्स, मैंने कहा ये साहब एक्स कर दिया जैसा आप बोलोगे। दस परसेंट लोगों ने यानी बोले सर एक एक इंसान ने वोट नहीं किया, किसमें से, दस में से, तो कितनों ने किया बोले सर नाइन बाई टेन ने। बोले बात क्लियर है क्या? अब यहाँ भी कहानी क्या है भैया, ढाई हज़ार के हो गए इनवैलिड हो गए। टोटल वोट कितने थे भैया एक्स थे, पढ़े कितने नौ बटा दस। जो वैलिड और इनवैलिड होते हैं किसमें से होते हैं हमेशा, जो वोट कास्ट हुए हैं। तो भैया इतने ही तो वोट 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 कास्ट हुए हैं, इनमें से मैं क्या करूंगा भैया, अगर मैं इनवैलिड वोट्स को हटा दूं तो मेरे पास केवल केवल क्या बचेंगे, वैलिड वोट्स बचेंगे क्या? तो सर बिल्कुल बचेंगे। मैंने कहा ये लो साहब, यानी ये सारे क्या है भैया आपके वैलिड वोट्स हैं। बात क्लियर है क्या? अब जीतने वाले को कितना मिला है, बोले सर फिफ्टी फाइव मिला है, किसका, वैलिड वोट्स का। ये ध्यान रखना है भैया, ये ध्यान रखना है, हर एक क्वेश्चन ऐसा नहीं होता, आपको लैंग्वेज पकड़नी है। और हारने वाले को कितना मिलेगा सर, 45 परसेंट मिलेगा। दोनों का डिफरेंस कितना सर, 10 परसेंट, और 10 परसेंट की वैल्यू कितनी होती है सर, वन बाई टेन। ये लो साहब, और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी की है, दो हज़ार। मैंने कहा कहानी खत्म हो गई, अब तो कुछ बचा ही नहीं है भैया। अब कुछ बचाएगा बोले सर अब तो कुछ नहीं बचा, खत्म हो गई भैया कहानी। ये लो साहब।
ये उधर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये ढाई हज़ार उधर जाके क्या हो जाएगा, देखो ध्यान से देखो, अपन स्टेप को बचाए ना अपन, ये बीस हज़ार हो जाएगा इधर और ये ढाई हज़ार जाके उधर जाके प्लस हो जाएगा, माइनस का, यानी कितना हो जाएगा बाईस हज़ार पाँच सौ। मैं बोल सकता हूँ nine x, nine x upon ten बराबर कितना हो जाएगा बाईस हज़ार पाँच सौ। यही हो गया, बिल्कुल यही होगा। नौ से कितनी बार बोले सर, नौ से गया पच्चीस सौ, ठीक है, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बोले सर पच्चीस हज़ार। और आपसे पूछा भी क्या था भाई साहब, आपसे यही तो पूछा था प्यारे बालक बालिकाओं कि भैया बताओ कि टोटल वोट्स कितने हैं, भैया टोटल वोट्स कितने हैं, हमने एक्स माने तो उसकी वैल्यू कितनी आ गई पच्चीस हज़ार। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है, किसी तरह का कोई डाउट नहीं है। इस तरह का क्वेश्चन आएगा निपटा दोगे? बोले सर बिल्कुल निपटा देंगे, इसमें कोई पूछने की बात है क्या? मैंने कहा बस ये कॉन्फिडेंस बरकरार रखना है आपको और आपकी ज़िंदगी क्या हो जाएगी, आसान हो जाएगी। कल एक लास्ट पार्ट पढ़ेंगे अपन, जिसमें अपन क्या पढ़ेंगे भाई साहब, अपन पढ़ेंगे चुनाव वाले क्वेश्चन को आगे कंटिन्यू करेंगे, कुछ और टाइप बचेंगे, उसके अलावा अपन पढ़ेंगे वेन डायग्राम, उसके बाद आपकी क्या हो जाएगी Percentage का दी एंड। मेरी तरफ से आपको तो क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है। ये आ गया भैया अगला क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन भाई साहब आपसे बोल रखे हैं कि चुनाव है भैया, चुनाव ही चल रहे हैं आज, बिल चुनाव का माहौल है ना। दो प्रत्याशी थे, बोले अच्छी बात है, टेन परसेंट ने वोट नहीं डाले। सबसे पहले देखती तो ये कर लिया अपन ने one by ten, one by ten, ठीक है। तीन सौ मत अवैध घोषित हो गए, बोले सर एकदम बढ़िया बात है, तीन सौ मत क्या हो गए, अवैध घोषित हो गए। जीतने वाले को मतदाता सूची का सिक्सटी परसेंट वोट मिला तथा वह नौ सौ वोटों से चुनाव जीता। कुल वोटों की संख्या ज्ञात करो। भैया यहाँ भावनाओं में मत बहना। बोले सर क्यों? बोले सर यहाँ पे क्या है, यहाँ पर क्या है मतदाता सूची का। इससे पहले देखो एक बार, एक बार वापस से देखो, इससे पहले यहाँ क्या था भैया, जीतने वाले को वैध मतों का। देखो वैध मत और मतदाता सूची में क्या डिफरेंस है। वैध मत तो यानी वैलिड वोट्स तो तब आते हैं अपने पास जब हम क्या करते हैं कि जो वोट कास्ट हुए उनमें से कितने वैलिड है इनवैलिड हैं, तो कास्ट पे डिपेंड करता है भैया इतने वोट डाले गए। लेकिन जो मतदाता सूची होती है ना वो हमेशा कितनी होती है, आपने हमेशा हंड्रेड परसेंट होती है। आपके गाँव में भले से पाँच हज़ार वोटर हो, किसी के गाँव में दो हज़ार वोटर हो, या किसी गाँव में पचास हज़ार वोटर हो, या किसी शहर में एक करोड़ वोटर हो, आपकी जो उसकी वैल्यू आप परसेंटेज में बात करोगे ना तो सब अपने आप में कितने हैं, हंड्रेड परसेंट। स्टार्टिंग बताया था कि भैया कोई भी नंबर अपने आप में कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। तो मतदाता सूची हमेशा कितनी होती है, हंड्रेड परसेंट होती है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, ध्यान से देखना। हमने मान लिया हंड्रेड परसेंट थी आपके पास टोटल वोट, ठीक है, वो सर एकदम बढ़िया बात है। दस परसेंट वोट नहीं डले, यानी कितने डले आप बोलो सर नाइन्टी परसेंट वोट डले, मैंने कहा एकदम बढ़िया। ये आपका कौन सा है वोट जो कास्ट हुए हैं, कास्ट वोट, ठीक है, मतलब जो आपके वोट क्या हुए हैं, कास्ट हुए हैं, इसको बोल देता हूँ सीवी, कास्ट वोट। बात क्लियर है क्या सर? एकदम क्लियर है। अब देखना क्वेश्चन ने क्या बोला कि भाई साहब जो चुनाव जीता है ना उसको मतदाता सूची का, यानी किसका, इस हंड्रेड परसेंट का कितना मिला है, सिक्सटी परसेंट मिला है। ये यही बातें ध्यान रखनी है अपने को, ये छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है। इसको किसका मिला है भाई साहब, इसको मिला है टोटल जो आपकी वोटर लिस्ट है उसका कितना मिला है, सिक्सटी परसेंट मिला है। बात क्लियर है कि यहाँ तक? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है, किसी तरह का कोई डाउट मन में नहीं। मैंने कहा डाउट नहीं रखना है, जो भी डाउट हो मुझसे पूछते हुए चलना। अब कहानी यहाँ से चालू होती है, देखो ध्यान से। अब क्या बोल रखा है कि तीन सौ मत क्या हो गए, अवैध हो गए। अब मुझे बताना वोट कास्ट कितने हुए, इतने, ठीक है, सौ परसेंट में से अगर मैं बात करूं नब्बे परसेंट वोट कास्ट हुए, इनमें से कितने वोट इनवैलिड हो गए सर, तीन सौ वोट इनवैलिड हो गए। मैंने कहा ये लो साहब, ये आपकी इक्वेशन आ गई क्या? बोले सर बिल्कुल आ गई। और आपसे बोल रखा है नौ सौ वोटों से चुनाव जीत गया। अब एक चीज समझना, हमें क्या देखना है कि इसको जो जीतने वाला है ना, इसको जो वोट मिले वो किस में से मिले हैं, ये मिला भैया उसको टोटल वोटर लिस्ट में से। अब जो हारने वाला है ना उसको बचा कुचा मिला होगा, यानी जो इनवैलिड वोट्स भी जा रहे हैं ना इसके खाते में जा रहे हैं। मुझे बताओ कि आपके पास इतने वोट्स थे, ठीक है, जीतने वाले को इतने मिले और बचे हमारे पास इतने, तो मैं आपको ये नहीं बता सकता क्या कि हारने वाले को कितने मिलेंगे। अगर आपके पास इतने वोट बचे हैं, जीतने वाले को इतने मिल गए, तो इसमें से अपन ये वाला माइनस कर दें। बोले साहब कर दो, यानी मैं आपको बोलना चाह रहा हूँ भैया नाइन्टी परसेंट माइनस तीन सौ में से क्या माइनस कर देंगे अपन, अपन माइनस कर देंगे सिक्सटी परसेंट, तो किसके वोट आ जाएंगे, जो हारने वाला होगा। भैया कितने आ जाएंगे आप लोग सर, थर्टी परसेंट माइनस कितना, तीन सौ। बात क्लियर है क्या यहाँ तक आप लोग सर? एकदम क्लियर है। यानी आपके किसके वोट आ गए, लूजर के वोट आ गए, जो हार रहा है। क्वेश्चन बहुत अच्छा है ये वाला, ठीक है, ये सब लल्लू पल्लू क्वेश्चन नहीं है ये। चलो आप ध्यान से आ जाओ और आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब देखो क्या बात हो रही है, ये अपने को दोनों के वोट मिल गए, ये जीतने वाले के, ये हारने वाले के, माइनस का साइन है, ठीक है। अब मुझे बताओ अगर मुझे इन दोनों का डिफरेंस निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा भाई साहब, इन दोनों का डिफरेंस निकालने के लिए जो जीता है उसमें से हारने वाले को माइनस कर दो। बोले साहब कर दो। सिक्सटी परसेंट ये किसको मिले थे, जीतने वाले को, हारने वाले को कितने मिले सर, थर्टी परसेंट माइनस का कितना सर, तीन सौ। और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी गिवन है, देखो नाइन हंड्रेड। इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी गिवन है, नाइन हंड्रेड। देखो साहब सिक्सटी में से थर्टी क्या कितना बचा, बोले सर थर्टी परसेंट बचा। ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी तीन सौ हो जाएगा, बराबर किसके आप लोग सर नौ सौ के। ये परसेंट में चल रहा है भैया, ये प्लस उधर जाके माइनस हो जाएगा, यानी थर्टी परसेंट किसके बराबर है भैया, छः सौ के बराबर है। तो मुझे बताओ अगर थर्टी परसेंट छः सौ के बराबर है तो एक जीरो से एक जीरो काट दी, तीन से कितनी बार, बीस बार, यानी एक परसेंट किसके बराबर है, बीस के बराबर है। क्वेश्चन ने आपसे पूछा कि कुल वोटों की संख्या कितनी है भैया, कुल वोटों की कितना है, हंड्रेड परसेंट, और हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी आप लोग सर, दो हज़ार। या एक परसेंट की वैल्यू बीस है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो हज़ार। बोले सर कहाँ नजर आ रहा है सर, ऑप्शन नंबर सी में नजर आ रहा है। यही हमारे इस क्वेश्चन का बेहतरीन सा आंसर है। देखो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा था, यहाँ पे आपको जब तक बेसिक नहीं पता ना, आपको हर एक चीज़ का मतलब नहीं पता कि भैया वोटर लिस्ट क्या होती है, तो आप इस क्वेश्चन को क्या करोगे, गलत करके आ जाओगे। अब देखो कई किताबों में क्या होता है, इसका एक डायरेक्ट सॉल्यूशन दे देते हैं ट्रिकबाजी, लेकिन ट्रिकबाजी वो क्यों गलत है मैं आपको बता देता हूँ एक बार।
ट्रिकबाजी कैसे दी जाती है कि भैया हंड्रेड परसेंट है, ठीक है, नाइन्टी परसेंट क्या टेन परसेंट वोट इनवैलिड हो गए, तो कैलकुलेशन किस पे कर देते हैं, इस नाइन्टी परसेंट पे कर देते हैं कि नाइन्टी परसेंट का इसको सिक्सटी परसेंट मिल गया, इसको थर्टी परसेंट मिल गया, तो दोनों का डिफरेंस कितना है थर्टी परसेंट, और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी की वन होती है नौ सौ, ठीक है, तो वन परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, और, और नौ सौ वोट क्या है, चुनाव जीतता है, ठीक है, वैलिड कितना है तीन सौ, अगर तीन सौ वैलिड है तो वो भी तो हमें माइनस करने पड़ेंगे। तो भैया इस तरह से आपको करवा देते हैं। तो भैया कितने बचे यहाँ पे छः सौ बचे, तो वही आपका आंसर कितना आ जाएगा दो हज़ार। लेकिन ये तरीका क्या है, गलत है। क्यों गलत है भैया, कि आपको उसने साफ साफ बोल रखा है कि इसको मतदाता सूची का मिल रहा है, तो भैया हम इनवैलिड वोट्स को क्यों हटा रहे हैं, है ना, आपको जवाब खुद ही देना पड़ेगा ना। तो भाई ये जो तरीका है ना, ये एकदम सरासर गलत है। हमें इसी तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है और यही इस क्वेश्चन को करने का सही मेथड है। बात समझ पा रहे हो क्या? हमें जो ट्रिक आपकी केवल बनाने के लिए आप लगा रहे हो, मतलब किसका कोई लेना देना नहीं है, केवल क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप एक ट्रिक बना रहे हो, तो भाई वो गलत बात है, ये आप गलत पढ़ रहे हो और पढ़ाया जा रहा है आपको। तो ऐसे क्वेश्चन को हमें इस तरह से सॉल्व करना है। बात क्लियर है? बोले सर एकदम क्लियर है, आगे बढ़ें। बोले सर बिल्कुल आगे बढ़िए। एक और क्वेश्चन लेते हैं भैया। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन आपसे बोल रखा है चुनाव में दो प्रत्याशी थे, बीस परसेंट ने वोट नहीं डाले, बहुत अच्छी बात है, एक सौ बीस मत अवैध घोषित हो गए, जीतने वाले को मतदाता सूची, ये लो साहब मिल गया ऐसा कैसा क्वेश्चन का इकतालीस परसेंट वोट मिला तथा वह दो सौ वोटों से चुनाव जीता, कुल वोटों की संख्या ज्ञात करो। इसी तरह से अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आ जाओ फटाफट से। देखो सबसे पहले अपन वोट मारेंगे, टोटल कितने हंड्रेड परसेंट, बात क्लियर? तो सर एकदम क्लियर। ट्वेंटी परसेंट ने वोट नहीं डाला तो भैया कितने वोट कास्ट हुए? बोले सर एट्टी परसेंट वोट कास्ट हुए। ये क्या हो गया भैया, कास्ट वोटिंग हो गई, ठीक है। सी वी सी एस क्यों लिख रहा हूँ मैं, सी वी लिख देता हूँ, कास्ट वोट, ठीक है। बोले सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं, चलो आगे आ जाओ। जीतने वाले को इकतालीस परसेंट मिला, जीतने वाले को कितना मिला, इकतालीस परसेंट मिला। अब देखो अगर आप में दिमाग है ना तो आपको समझ में आएगा ही चीज़ें कि अगर आप कैलकुलेशन हंड्रेड परसेंट पे कर रहे हो और मैं आपको बोलूँ किसी को चालीस परसेंट वोट मिला और वो जीत गया, भाई ऐसा प्रैक्टिकली पॉसिबल है क्या कि जिसको साठ परसेंट मिला है वो हार जाएगा? बोले सर नहीं है। तो भाई यही तो बताना चाह रहा था मैं आपको कि आपकी वो ट्रिक क्यों गलत है, इसलिए गलत है भैया, ठीक है, समझ गए ना? बोले सर अब समझ गए एकदम। मैंने कहा समझाना मेरा काम है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको यहाँ से जाने के बाद कोई दिक्कत हो जाए। चलो साहब अब बाकी कितना बचा? बोले सर एक सौ बीस वोट क्या हो गए, वैलिड इनवैलिड हो गए, तो अस्सी परसेंट बचे थे, उसमें से कितने इनवैलिड हो गए सर, एक सौ बीस इनवैलिड हो गए, तो वैलिड इतने ही बचे होंगे सर, इतने ही बचे होंगे। मैंने कहा एकदम बढ़िया। अब हमें किसको बताना है भैया, हारने वाले को कितने मिले? तो देखो अगर मैं आपसे बात करूं हमारे पास वोट कितने बचे सर, अस्सी परसेंट बचे, ठीक है, अस्सी परसेंट माइनस कितना, बोले सर एक सौ बीस। और जीतने वाले को कितने मिल गए? आप बोलोगे सर इसको मिल गए थे इकतालीस परसेंट, तो हारने वाले को कितने मिलेंगे? आप बोलोगे सर इधर मिलेंगे टू परसेंट माइनस का कितना, एक सौ बीस। मैंने कहा एकदम बढ़िया। तो जीतने वाले और हारने वाले के दोनों के वोट आ गए। अगर मुझे इनका डिफरेंस पता लग गया है तो भैया अपन क्वेश्चन को अभी सॉल्व कर देते हैं। मैंने कहा ये लो साहब आ जाओ, डिफरेंस पता लगा लेते हैं। जीतने वाले को मिले भैया फोर्टी वन परसेंट, ठीक है, और हारने वाले को कितना मिला टू परसेंट माइनस का कितना एक सौ बीस। मैंने कहा ये लो साहब, ठीक है, इधर कितना हो गया सर थर्टी, इधर इधर कितना हो गया भैया, थर्टी नाइन बचा ना, सॉरी सॉरी इधर कितना बचेगा, थर्टी नाइन बचेगा, इधर कितना बचेगा, थर्टी नाइन बचेगा। कितना बचेगा लिख देता हूँ एक बार, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है प्यारे, कोई दिक्कत नहीं। इधर कितना बचा, थर्टी नाइन परसेंट, ठीक है, कितना बचा प्यारे, thirty nine percent, thirty nine percent. इधर कितना बचा, थर्टी नाइन परसेंट। अब काटो भैया कितना बचा आप लोग से, इधर बचा टू परसेंट और इधर माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस हो गया एक सौ बीस, और इसका डिफरेंस किसके बराबर दे रखा है, दो सौ के बराबर दे रखा है। तो मुझे बताइए उधर जाके माइनस हो जाएगा, टू परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, अस्सी आ गई, और एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप बोलोगे सर एक परसेंट की वैल्यू निकालनी नहीं है हमें, किसकी निकालनी है, कुल वोट। कुल वोट होते हैं हंड्रेड परसेंट, तो किससे मल्टीप्लाई, बोले सर फिफ्टी से कर दो, इधर भी फिफ्टी से कर देंगे, कितना आ जाएगा आप लोगों सर, इधर आ जाएगा चार हज़ार। यानी टोटल कितने वोट थे प्यारे बालक बालिकाओं, चार हज़ार वोट थे। तो भैया बढ़िया क्वेश्चन था ना। तो आपको मैंने क्या बोला ना, मैं आपको कुछ छोड़ूंगा ही नहीं भाई, मतलब अच्छे से अच्छे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं ना, जो आपको मतलब नानी याद दिला देते हैं, अपन उनको क्या करेंगे, दौड़ा दौड़ा के भगाएंगे, ठीक है। कंसेप्ट वाइज पढ़ना है, ट्रिक बाजी नहीं करनी, ट्रिक करोगे फंस जाओगे। कोई आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं भाई ऐसा क्यों किया, जवाब देते नहीं बनेगा आपसे, इधर उधर झाँकने लगोगे, हैं कर दोगे, ठीक है, वो हमें नहीं करना, हमें उसको ठोस आंसर देना है भैया ये होता है तो इसलिए होता है, ठीक है। बढ़ते हैं साहब और आज का ले लेते हैं भैया लास्ट क्वेश्चन। देखो अभी तक अपन दो वाले देख रहे थे, आपको शायद ही कहीं, मतलब बहुत रेयर चांस में तीन लोग दिखाई देंगे चुनाव में लड़ते हुए, मतलब क्वेश्चंस कराए नहीं जाते ऐसे। लेकिन मैं तो आपको क्या कर रहा हूँ, मैं आपके लिए हर एक चीज़ वो लेके आ रहा हूँ जहाँ आपको दिक्कत है। चलो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, पढ़ते हैं भैया क्वेश्चन को, कुछ छूटना चाहिए। मेरी मतलब ये रहता है कि मेरे मन में रहता है कि ऐसा ना हो कि आपने कुछ पढ़ा और वो आपको ऐसा लगे एग्जाम के अंदर नया नया सा, बोले नहीं ये मेरा दिल गवाही नहीं देता, इसलिए मैं आपको सब कुछ लेके आ रहा हूँ। भैया एक सौ पाँच नंबर का क्वेश्चन चल रहा है, पचास पचास क्वेश्चन में Percentage खत्म करवा दी जाती है। एक सौ पाँच नंबर का क्वेश्चन चल रहा है, Percentage अभी भी जारी है, कल एक पार्ट और पढ़ेंगे फिर आपकी Percentage क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं भैया। चुनाव में तीन प्रत्याशी हैं भैया, ए बी और सी। ये हो गया ए, ये भैया बी भाई साहब और ये सी भाई साहब, ठीक है। ए को फिफ्टी फाइव परसेंट, मैंने कहा एकदम बढ़िया। बी को कितना मिल रहा है, बस बी को नहीं पता। सी को कितना मिल रहा है, पाँच परसेंट मिल रहा है, ठीक है। तो मुझे बताओ जब ए को 55 है, सी को पाँच परसेंट है, तो भैया बी को कितना मिलेगा? देखो पचपन और पाँच कितने हो गए सर, साठ हो गए, इसको कितना मिलेगा, फोर्टी परसेंट। अभी डायरेक्टली गिवन नहीं है तो इनडायरेक्टली हम निकाल सकते हैं ना। यदि ए नौ हज़ार वोटों से जीतता है, ध्यान रखना कभी भी जीत और हार होती है ना, फर्स्ट और सेकंड के बारे में बताई जाती है। कभी भी आपने देखा क्या फर्स्ट और लास्ट के बारे में बताई जाती है? कितने भी चुनाव होते हैं ये बोला जाता है ना कि ये फलाना नेता इस फलाना नेता से दो हज़ार वोटों से जीता, तो फर्स्ट और सेकंड के बारे में कंपेरिजन किया जाता है, उसके बाद किसी का कोई कंपेरिजन नहीं किया जाता। तो मुझे बताओ आपको क्या नजर नहीं आ रहा कि फर्स्ट कौन है सेकंड कौन है? बोले सी तो है ही नहीं, इसकी तो जमानत ही क्या हो गई, जब्त हो गई। तो भैया आपके कंपैरिजन हो रहा है ए और बी के अंदर। बताओ कितने का डिफरेंस आ रहा है? बोले सर पंद्रह परसेंट का डिफरेंस आ रहा है। और इसी की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी गिवन है? बोले सर नौ हज़ार गिवन है।
और उसने साफ साफ बोल रखा है एक ही वोट क्या है, इनवैलिड नहीं है। तो भैया पंद्रह परसेंट की वैल्यू कितनी है, नौ हज़ार है। और मुझे क्या निकालना है भाई साहब, मुझे निकालना है टोटल। भैया पंद्रह से कितनी बार गया सर, ये गया छः सौ बार, यानी एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई छः सौ। आपको हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी प्यारे बालक बालिकाओं, आप बोलोगे सर ये आ जाएगी सिक्सटी थाउजेंड, यानी टोटल जो वोट्स थे वो कितने थे, सिक्सटी थाउजेंड थे। Option number C is the correct answer. बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ जो आज की क्लास थी ना, मतलब इसमें अपन ने जो आपके इलेक्शन में जो क्वेश्चंस थे ना, आधे क्वेश्चंस खत्म कर दिए, आधे कल खत्म कर देंगे, इतने क्वेश्चन तो पढ़ाए भी नहीं जाते। तो उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको ज़बरदस्त लगी होगी। कल कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ, कुछ बेहतरीन कंसेप्ट के साथ फिर से आपसे मुलाकात होगी। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।